शादी के पाँच दिन पहले गाड़ी, बाइक का, मोटरसाइकिल का डिमांड हो गया। शादी के दिन पता चल गया, शादी के बाद ही पता चल गया कि मेरा दूल्हा राजा जो एक नंबर का लालची है। ऐसे भिखारी लोग खुद नहीं खरीद पाते और बेटियों के परिवार वालों से दहेज मांगते हैं।
को दहेज से ही ना मतलब है उनको दहेज ही चाहिए।
मतलब हर जगह दिखा देते हैं कि हाँ हम भिखारी हैं। इसलिए लड़की ने भी बहादुरी दिखा करके शादी से मना कर दिया और
लोग डिमांड है तो हम तो मंडप से ही उठ के भाग जाएँगे।
मेरे बगल में एक लड़की है और इसके हाथ में मेहंदी लगी हुई थी जो कि अब मिट रही है पैर में भी। शादी इसकी हो चुकी थी, बाराती आ चुका था, सब विधि व्यवस्था से पूरी तरह से जो भी नियम होता है हिंदू धर्म में शादी हो गई थी। विदाई का जब समय आया तो लड़का विदाई के समय डिमांड कर दिया कि मुझे सोने का चैन और हाथ में एक अंगूठी चाहिए। परिवार वाले सक्षम नहीं थे, परिवार वाले मना कर दिए। क्या हुआ था शादी के दिन ये बताइए।
विदाई हो गई थी और वो चेन और अंगूठी की मांग करने लगा, इसलिए मेरी फैमिली विदा नहीं की हमें।
फैमिली विदा नहीं की, आपको आधा दूर ले करके भी गया था।
नहीं वो आधा दूर लेकर चला गया था मुझे।
तो आधा दूर जब ले करके गया तो गाड़ी में क्या क्या बात हुई?
गाड़ी मुझसे नहीं बात हुई, वो उसके फ़ोन पे मेरे घर वाले कॉल किए और फिर उसने कॉल नहीं उठाया, फिर ड्राइवर पे कॉल किए तो ड्राइवर कॉल उठाया तो बोले लोग कि उसकी उसकी फैमिली बोली कि गाड़ी वापस लेकर आ, तो वापस लेकर आया। फिर वहाँ पर क्या बात हुई मुझे इसके बारे में नहीं पता, मैं अंदर चली आई।
अच्छा, आपका नाम क्या है?
पूजा।
पूजा। पूजा, आपकी शादी अरेंज मैरिज हुई थी?
जी, अरेंज मैरिज।
आप लड़के से पहले बातचीत करती थी?
जी, थोड़ा बहुत हलचल होती थी।
लड़के को जानती थी? नहीं जानती थी?
नहीं, जानती नहीं थी।
तो आपके शादी के पाँच दिन पहले लड़का जो है स्प्लेंडर बाइक का डिमांड किया था, आप जानती हैं?
जी। जी।
उस समय आपको अजीब नहीं लगा कि कितना गंदा आदमी है, डिमांड कर रहा है दहेज का?
जी, लगा था, लेकिन मेरी फैमिली कैसे भी करके अब शादी के सम्मान सम्मान की बात थी, अब ऐसे टूटती तो लोग क्या सोचते हैं।
अच्छा, शादी में फिर भी कितना खर्च हो गया होगा आपका?
यही चार पाँच लाख तक।
चार पाँच लाख शादी में खर्च हो गया है।
जी।
दहेज लड़का को मिला था?
जी नहीं।
सामान उमान कुछ?
वो जी सब सामान थे।
सामान सब चीज मिला था?
जी, सब था वो।
मतलब क्या क्या आपके पापा दे रहे थे?
बाइक थी, जो घर का सामान सारा होता है सब सामान।
फर्नीचर, इलेक्ट्रिक चीज, सब चीज।
जी, पैसा भी था उसके साथ।
पैसा कितना था?
पैसा पापा को पता होगा, मैं नहीं सही सही तरीके से पता।
और आपका गहना वहना सब बन चुका था?
जी, सब बन चुका था।
तो आप खुश होंगी, शादी हो रहा है, बाराती आया है, दूल्हे राजा आए हैं, खुश होंगी?
जी।
अब मन है उसके शादी करने का, उससे, उसके पास जाने का?
नहीं। नहीं, बिल्कुल।
शादी तो हो गई है।
नहीं जाना चाहती मैं फिर भी।
शादी मान्य नहीं है, ठीक है, क्योंकि दहेज लोभी के पास कोई भी लड़की ना जाए, मैं भगवान से यही दुआ करती हूँ, क्योंकि अगर आज ये लड़की से शादी वो कर लेता तो पता नहीं कल इस लड़की को क्या क्या देखना पड़ता। आज के डेट में दहेज लोभी बेटियों के साथ क्या नहीं कर देते हैं, बेटियों को देते हैं, बेटियों को मार देते हैं, मतलब मारपीट इतना करते हैं कि बेटी तड़प तड़प के ऐसे भी मर जाती है। कितना ख्वाब लेकर के बेटी जाती है ससुराल, हम ससुराल जाएंगे, पति का प्यार मिलेगा, ससुराल वालों का प्यार मिलेगा, लेकिन यहाँ ससुराल वाले पैसे के भूखे होते हैं। दहेज में इनके पिताजी ने हर कुछ दिया, गिफ्ट में हर कुछ दिया, घर का सामान दिए, इलेक्ट्रॉनिक चीज़ दिए, कुछ कैश भी दिए, हालांकि कैश की जानकारी हमें नहीं है, लेकिन अब इसके बाद सोचिए कि फिर भी शादी के पाँच दिन पहले गाड़ी, बाइक का, मोटरसाइकिल का डिमांड हो गया। ऐसे भिखारी लोग खुद नहीं खरीद पाते और बेटियों के परिवार वालों से दहेज मांगते हैं। शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों पर। और सरकार से, गवर्नमेंट से यही कहूंगी कि ऐसे लोगों पर कार्रवाई होनी चाहिए। बहन है आपकी? छोटी बहन है। अच्छा, आपकी बहन की शादी हो गई थी, ठीक है, हो गई थी, और आपके जो जीजा जी होने वाले जीजा जी तो लालची निकले,
हाँ। हाँ लालची थे वो शुरू से ही लाल लालच बढ़ रहा था उनका।
मतलब लड़की आपकी बहन से कोई मतलब नहीं था, है?
नहीं नहीं पैसे से मतलब था।
पैसे से मतलब था। क्या क्या डिमांड करते थे?
वो बाइक मांगे पहले जब चार दिन शादी था तो फिर बाइक का डिमांड किए फिर बाइक लिया कर लोग दिए। फिर जब जिस दिन शादी थी शादी हो गई उस दिन पैसे का डिमांड किए पैसे दिए तो फिर उसके बाद फिर शादी होने के बाद हम लोग बाइक में जो मार्शल रहता है उसमें बैठ कर गए साथ में तो हम लोग उसमें बैठे थे तो इस तरह भगा रहे थे हम लोग को। हाँ फिर भगाने के बाद हम बाहर आए फिर पैसे मांगने लगे जो रस्म का होता है पैसा वो भी नहीं दे रहे थे।
मतलब जो जूता चुराई या द्वार छेकाई का कुछ नहीं आप लोग को मिल रहा था, कुछ नहीं मिल रहा था,
नहीं मिल रहे
कुछ नहीं मिल रहा।
मतलब एकदम भिखारी आदमी है ना,
हाँ भिखारी।
हाँ फिर उसके बाद हम लोग
खाली लेने आ रहा था, देने नहीं पैसा आ रहा।
जूता चुराए थे एक घंटे तक हम लोग को नहीं पैसे दिए।
देने नहीं
तीन सौ रुपये लोग दे रहे थे।
तीन सौ रुपया जूता चुराई का तो आप लोग ले ली।
जी तीन सौ रुपये लोग दिए थे। हम लोग नहीं लिया हमको हमको नहीं चाहिए इतना पैसा।
और कैसे मतलब बिहेव कैसा कर रहे थे आप लोग के साथ?
एटीट्यूड समझ ही में नहीं आ रहा था पागल है क्या है समझ ही नहीं आ रहा था। हाँ पागल जैसा।
पागल जैसा कर रहा,
हर आदमी पूछ रहे थे कि, कि क्या चाहिए तुम्हें तो कह रहा कि मेरा दिमाग क्या कह रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है।
मैं क्या बोल रहा हूँ मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
मतलब दिमाग में खाली पैसे सवार था, नहीं सोना का अंगूठी, सोना का चैन, सोना का ये पैसा, कौड़ी, गाड़ी, मोटर,
यहाँ वहाँ शादियाँ होती तो लोग ये रिंग पाते हैं गले का हार पा ये सब पाते हैं हमको तो क्या मिलेगा इनसे पूछ रहा था।
और कह रहा था कि ये इसके पापा कुछ भी नहीं दिए हम पूजा को कुछ भी नहीं देंगे ये सब बोल रहा था।
हाँ।
मतलब पूजा के पापा कुछ नहीं दिए तो कुछ नहीं देंगे।
नहीं मिली तो हम पूजा को कुछ नहीं देंगे। हाँ शादी बाद घर लेकर जाएँगे।
क्या बोलता था?
मारेंगे भगाएँगे ऐसे ऐसे बोलता था।
लड़का का नाम क्या है?
जैन नाम है।
जैन।
हाँ।
क्या करता था वो?
वो बाइक कुछ बाइक का काम करता था।
कितना कमाता था पूजा वो?
वो दस हज़ार बताता था।
दस हजार और कमाता था और इतना बड़ा बड़ा डिमांड था उसका।
जी।
आपको खुशी है कि आप वैसे एकदम लालची गंदे परिवार के पास जाने से बच गई?
जी, मुझे खुशी है।
हाँ? आप ऐसे परिवार के पास जाइएगा जिस जो ससुराल वाला आपका लालची निकलेगा?
नहीं नहीं वैसे हम परिवार में नहीं जाएँगे।
हाँ, लालची परिवार वाले के पास जाइएगा?
नहीं नहीं जाएँगे हम ऐसे।
ऐसा परिवार वाला मिलेगा तो क्या कीजिएगा?
हम तो ऐसे परिवार से शादी ही नहीं करेंगे, मना कर देंगे।
शादी ही नहीं करेंगे। देखिए देखिए यही बात है,
हमें पता चलेगा ऐसा लोग डिमांड है तो हम तो मंडप से ही उठ के भाग जाएँगे। हमें नहीं चाहिए, हमें अपना परिवार चाहिए। ऐसे पर हम लालची शादी हमको ले जाकर हमारे साथ क्या करेगा वो? अब हाँ घटना जी।
क्योंकि आए दिन बहुत घटना घटता है नहीं।
आज के देख रही हैं आज, आज के ज़माने में देख रही हैं ना आप क्या हो रहा है, लड़कियों को जला दे रहे हैं लोग लालच दहेज में।
देखिए ये जो तीन लड़कियाँ खड़ी हैं, और ये तीन लड़कियाँ नहीं हैं, ये यूपी की शेरनियाँ हैं जो लड़ना जानती हैं अपने अधिकार के लिए, अपने हक के लिए। दोस्तों पटना से चलकर azamgarh आए हैं क्योंकि इन बेटियों की स्टोरी हम दिखाएं। इस बेटी पूजा के साथ जो हुआ है शायद किसी के साथ ना हो। हाथ पैर में मेहंदी लगा हुआ है, फोटोग्राफर आया था, बहुत सारा फोटोज़ भी खिंचाया होगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी, बहुत रिलेटिव आए होंगे, खाना पीना लहंगा चुंदरी, मतलब हर चीज़ तैयारी हुआ होगा शादी का। अब ये लड़की दूल्हे राजा का इंतज़ार कर रही होगी कि मेरा दूल्हा राजा आएगा, मुझे लेकर के जाएगा और बहुत प्यार से रखेगा। लेकिन इसको शादी के दिन पता चल गया, शादी के बाद ही पता चल गया कि मेरा दूल्हा राजा जो एक नंबर का लालची है वो मुझे खुश नहीं रखेगा, अगर वो मुझे लेकर के जाएगा तो मेरे साथ मारपीट करेगा। इसीलिए लड़की ने भी बहादुरी दिखा करके शादी से मना कर दिया और लालची दूल्हे के आ, पीठ पर लात मार दिया। बहुत अच्छा किया और बहुत इन्होंने अच्छा किया। देखिए मेहंदी अब तीन दिन हो गया तो मेहंदी थोड़ा हल्का पड़ गया है, पैर में भी मेहंदी लगी हुई थी। और कहाँ तक पढ़ी है पूजा?
बीए फाइनल है।
वाह क्या बात है, मतलब परिवार वाले भी ऐसे हैं कि बच्चियों को पढ़ाते हैं, सपोर्टिव हैं, बहुत अच्छी बात है। पूरा शादी का जो है यहाँ पर सजाया धजाया गया था, स्वागतम स्वागतम, इधर दिखाइए, शुभ विवाह। और आप लोग क्या करती हैं अभी, किस क्लास में पढ़ती हैं?
पढ़ चुके हैं हम लोग।
ग्रेजुएशन हो गया?
हाँ।
अरे वाह, आपका?
हम बी एस सेकेंड ईयर पढ़ रहे हैं अभी।
अरे वाह, मतलब मम्मी पापा पूरा पढ़ाते हैं बढ़िया से हैं?
पूरा हाँ पढ़ाते हैं पूरा सपोर्ट करते हैं हम लोग का।
अच्छा, ऐसा घटना घटा आपकी बहन के साथ, डर तो लगता होगा लड़कों से, लालची लड़कों से।
हाँ बहुत डर लग रहा है अब शादी करने में हाँ।
अब शादी भी करने का मन नहीं करता है।
क्या
ऐसे दहेज से, दहेज लोग मांग रहे हैं तो दहेज से ही शादी कर लड़कियों को क्या ज़रूरत है?
मतलब कहीं ना कहीं लगता है कि लड़कियों से मतलब नहीं है, खाली दहेज से इन लड़कों को मतलब है।
लालची हाँ लड़कों से दहेज से ही ना मतलब है, उनको दहेज ही चाहिए।
बताइए, कमाना धमाना है नहीं, लड़की के परिवार वालों से दहेज मांगते हैं। अरे लड़की वाले तो ऐसे होते हैं कि खुद देना चाहते हैं अपनी बेटी को, मांगना क्या है, मतलब हर जगह दिखा देते हैं कि हाँ हम भिखारी हैं। अरे सर पे लिख करके आ जाओ कि हम भिखारी हैं, मेरे पास कुछ नहीं है, दो जितना देना है।
तो ये बेटियां हैं, बहादुर बेटियां। और सच बता रहे पूजा, आपने बहुत अच्छा काम किया। बहुत सारी लड़कियां संदेश, लड़कियों को संदेश जाएगा, बहुत सीखेंगी आपसे कि मुझे भी पूजा की तरह बनना है। जो लालची परिवार रहेगा या लालची दूल्हा आएगा या शादी हो क्यों ना जाए, हम वैसे लालची परिवार के पास नहीं जाएंगे, है ना।
जी बिल्कुल। जी।
देखिए इधर पिताजी हैं और इधर पहले दिखाइए गेट, देखिए कितने अच्छे तरीके से सजाया गया था और बहुत उस दिन लोग खुश होंगे क्योंकि शादी के दिन जब बेटी की शादी होती है तो लोग बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, खुशी का माहौल होता है। यहाँ पिताजी भी बैठे हुए हैं। अच्छा काका ये बताइए, आ, क्या हुआ था उस दिन एग्जैक्ट, कैसे लड़का आ, अपना लालचीपन दिखा रहा था?
जी लालचीपन वो पहले तो गाड़ी मांगा था।
पाँच दिन चार दिन पहले तो आप पूरा कर दिए,
पाँच चार दिन पहले कर दिए। फिर शादी में वो शादी में थोड़ा होता है लड़की लोग गया रोड पर रोड पर लगना चैन की अंगूठी की मांग मांग करने लगा।
मतलब आगे बढ़ा, मतलब विदाई के समय विदाई हो गया फिर मांगने लगा अंगूठी और चैन,
उसको चैन नहीं मिला मैं नहीं जाऊँगा घर पर फिर।
बोला हम नहीं लेके लड़की को जाएंगे।
रुक जाएँगे। भाग गया लेकर फिर ये वापस लेकर आया बुलाए उसके पिताजी बुलाए तो आए वो।
आया फिर तो फिर क्या हुआ?
हाँ। फिर वही हम नहीं शादी करेंगे।
बोला
हम हम कहें कि हम नहीं शादी जाने हाँ हम नहीं शादी
आप बोले, आप बोले कि ऐसे परिवार के पास हम अपनी बेटी को नहीं भेजेंगे।
नहीं भेजेंगे।
तो बहुत अच्छा डिसीजन आपने लिया, मतलब आप समझ गए कि आपका जो होने वाला दामाद था वो काफी लालची था, लालची परिवार था।
लालची था। आज घड़ी से कि आज अंगूठी से माला मांग रहा है मेरे बहन मेरे घर मांगेगा तो मैं कहाँ से दूँगा लिया कर।
ये बहुत बहुत होता है काका, शादी के बाद खाली पैसे के लिए लड़कियों के साथ मारपीट किया जाता है और आपने बहुत बढ़िया डिसीजन लिया है और शायद बहुत सारे लोग हैं जो सीखेंगे कि अगर ऐसा होता है तो हमें कैसे उस सिचुएशन को हैंडल करना है। तो क्या आपका जो खर्चा हुआ था वो वापस आपको मिला?
नहीं वो तो आप आप लोग थाने में ले गए थाने में डेढ़ लाख रुपया हमको दिया।
डेढ़ लाख मिला।
दिया हाँ।
कितना खर्च हुआ था?
खर्च तो पाँच छः लाख रुपया हुआ था मेरा।
मात्र डेढ़ लाख दिया।
हाँ मात्र डेढ़ लाख रुपया दिया मैं उसको।
कौन सा थाना पड़ता है?
ये जीयनपुर।
जीएनपुर थाना पड़ता है। अब सोचिए बेटी की शादी के लिए पाँच छः लाख रुपए लगा दिए थे, लेकिन इनको मात्र डेढ़ लाख रुपया हाथ में थमाया गया। गलती किसकी थी? लड़के की और लड़की के परिवार वालों की। लेकिन लड़के मतलब आ, कुछ नहीं, बस डेढ़ लाख थमा दिए और यहाँ थाने वाले भी पता नहीं क्या लापरवाही करते हैं, भगवान जाने। मतलब इनका जो कितना खर्चा हुआ था पाँच छः लाख कम से कम वो तो वापस मिलना चाहिए था। इसी तरह लड़कों का मन बढ़ा रहता है, सोचते हैं कि हम लड़के हैं, लड़के वाले हम कुछ भी कर सकते हैं। बेटियों को किस तरह से प्रताड़ित करते हैं और बेटी के परिवार वालों को किस तरह से प्रताड़ित करते हैं वो आप लोग से छुपा हुआ भी नहीं है दोस्तों। इनका पैसा चला गया है, इन, इनका इज्जत चला गया है कहीं ना कहीं।
बेटी की शादी में लोग कितना धूमधाम से सब चीज़ों को बुलाते हैं, लोगों को बुलाते हैं, खिलाते हैं, पिलाते हैं। मंडप यहीं पे था काका।
हाँ मंडप यही था यहीं पर खेत में।
अब सोचिए कि आपका पाँच छह लाख रुपया खर्चा हुआ और मात्र डेढ़ लाख रुपया मिला।
हाँ डेढ़ लाख रुपया मिला मुझको।
क्यों इतना कम मिला? क्यों आप डिमांड नहीं किए कि मेरा पूरा खर्चा मुझे चाहिए? लालची आदमी है, इसको पैसा चाहिए तो मुझे भी पैसा मेरा चाहिए।
थाना पर गए हैं वो कहें कि तुम्हारा सामान तुम्हारे पास है उसका पैसा नहीं मिलेगा। जो बोला
बोला ये सामान तुम्हारा सामान का पैसा हम नहीं देंगे।
पर नहीं देंगे। हमारे घर तो नहीं गया।
तो ऐसे जो फटीचर लोग होते हैं, क्यों नहीं पहले ही डिमांड कर लेते हैं ताकि उनके पास बेटी जाए ही ना?
पहले तो कुछ नहीं कुछ नहीं मांगा था।
शादी के बाद ही डिमांड क्यों करते हैं?
पहले तो कुछ नहीं मांगा था वो कुछ नहीं।
कुछ नहीं मांगा था, क्या बोल रहा था?
कभी मंदिर में कसम खाया था वो कि मैं नहीं कुछ मांगूँगा सिर्फ़ मुझको लड़की चाहिए।
फिर मन में लालच आने लगा।
हाँ फिर धीरे धीरे लालच आएँगे उसको। यही है।
ये अब ये पिताजी आ, क्या करें अब समझ में नहीं आता। यहाँ पे जो आ, सरकार है या गवर्नमेंट है, बहुत सारी रूल नियम्स बनाती हैं कि दहेज लेना दहेज देना कानूनन अपराध है, लेकिन फिर भी ये सारी चीज़ें हमारे समाज में चलती है, खुलेआम चलती है। गिफ्ट तो माँ बाप देते हैं बेटी को, बेटी का हक भी है, बेटी को मिलना भी चाहिए, लेकिन ऐसे लोग जो डिमांड करते हैं और शादी के बाद बोलते हैं कि ये दो, ये पूरा करो तभी आपकी बेटी को लेकर के हम जाएंगे, तभी हम विदा कर लेंगे, तो ये सरासर गलत है। ऐसे लोगों पर बहुत कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए ताकि शादी करने से ऐसे लोग डरे और डिमांड करने से। बस यही कहूंगी, ऐसे लालची लोगों से सतर्क रहें, बेटी की शादी कहाँ कर रहे हैं ध्यान रहें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। नमस्कार।